आज हम अपने रसोई में बनाएँगे Sweet Creamy Sandwich. तो चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी।
हेलो एवरीवन, मैं नीलू स्वागत करती हूँ आप सबका अपने चैनल Niluscreativities में।
सबसे पहले रेडी करेंगे सैंडविच के लिए क्रीम। तो उसके लिए यहाँ पे हमने क्या करना है, डेढ़ चम्मच या दो चम्मच आप बटर ले लें। बटर बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं होना चाहिए, बस थोड़ा सा मेल्ट, मतलब अगर आपने फ्रिज में बटर रखा है तो उसे निकाल के आधा घंटे पहले रख दीजिए तो वो सही टेक्सचर में आ जाएगा। और हमने फिर इसमें ऐड कर देना है एक चम्मच Sugar Powder और दोनों चीज़ों को हम थोड़ा सा अच्छे से कर लेंगे मिक्स, अच्छे से फेंटेंगे। एक ही डायरेक्शन में हम इसे घुमाते हुए जब फेंटेंगे तो ये बहुत ही जल्दी और बहुत ही आसानी से फ्लफ़ी हो जाएगा। हमें इस क्रीम को फेंटने में थोड़ी सी मेहनत तो लगने वाली है, क्योंकि हमें इसे इतना फेंटना है कि हमने जिसमें पाउडर शुगर डाला है वो अच्छे से मतलब मेल्ट हो जाए, अच्छे से बिल्कुल बटर के साथ मिक्स होके बिल्कुल क्रीमी वाला टेक्सचर आना चाहिए, जैसा हम केक वगैरह के ऊपर लगाते हैं बिल्कुल वैसा। ये देख सकते हैं, इसे मुझे फेंटते हुए पूरे मैंने इसे पाँच मिनट तक फेंटा है तो ये बहुत ही अच्छा सा बिल्कुल क्रीमी हो गया है, देख सकते हैं ये क्वान्टिटी में भी डबल हो गया है। तो अब हम इसमें ऐड कर लेंगे एक चम्मच Milk powder, जिस चम्मच से हमने ऐड किया Sugar Powder उसी चम्मच से हमने एक चम्मच Milk powder भी ऐड किया। और Milk powder ऐड करने के बाद इसे हम थोड़ा सा और दो मिनट फेंट लेंगे। और फिर इसमें फ्लेवर के लिए यहाँ पे मैंने डाला है Elaychi Powder आधा चम्मच। यहाँ पे आप चाहे तो वेनिला एसेंस भी डाल सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो फ्लेवर, रोज़ वाटर डाल सकते हैं। क्रीम हमारा ऑलमोस्ट रेडी है, तो इसे हम फ्रिज में रख देंगे पाँच सात मिनट के लिए। और तब तक हम इधर थोड़ा सा बटर को मेल्ट करके ले लेंगे। यहाँ पे मैंने एक चम्मच बटर को मेल्ट करके ले लिया है। और यहाँ पे मैं सैंडविच बनाने के लिए दो बड़े साइज़ का ब्रेड ले रही हूँ। यहाँ पे मेरे पास यही वाला अवेलेबल है तो हम यही वाला ले लेंगे और इसे हम बीच से कट लगा लेंगे, दो पार्टीशन में अलग कर लेंगे। और फिर हमने क्या करना है कि इसके ऊपर जो हमने बटर मेल्ट करके रखा हुआ है वो हमें इसके ऊपर लगाना है, इस बटर के ऊपर। इसके ऊपर चारों तरफ से फैलाते हुए अच्छे से बटर डालेंगे। यहाँ पे बटर डालने में कंजूसी नहीं करनी। अगर आपने यहाँ पे थोड़ा सा बटर डाला तो वो टेस्ट नहीं मिलेगा सैंडविच में जो होना चाहिए। और इसमें अगर आप अच्छे से बटर डालेंगे ताकि ये अंदर तक, इसमें बटर अंदर तक एब्जॉर्ब हो जाए, तो आपको टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा वाला मिलने वाला है। हम कि हमने जो क्रीम रेडी किया उसे निकाल कर फिर से एक मिनट फेंट लेंगे और फिर हम इसके ऊपर इस क्रीम को लगा देंगे और थोड़ी सी अच्छी क्वालिटी में लगाएंगे। इस रेसिपी को अगर आप एक बार बनाएंगे ना तो आपके बच्चों को भी ये इतना ज़्यादा पसंद आने वाला है कि वो आपको बार-बार बोलेंगे कि मम्मा यही वाला बनाओ। और इसे आप बना के फ्रिज में रख भी सकते हैं, दो तीन दिनों तक आप खा सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है और ना ही इसमें कोई गैस जलाने का झंझट है, ना कुछ भी पकाने का भी टेंशन नहीं। आप इसे ऐसे ही सर्व करें और ये बहुत ही ज़्यादा मतलब मिनटों में रेडी होने वाला बहुत ही ज़्यादा टेस्टी यम्मी सा सैंडविच लगता है। अगर रेसिपी आपको थोड़ी सी भी पसंद आ रही हो, थोड़ी सी भी यूजफुल लग रही हो तो प्लीज़ वीडियो को अपना प्यार ज़रूर दें, लाइक ज़रूर करें, शेयर ज़रूर करें। और अगर चैनल पे पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।
तो बस हमारा सैंडविच बातों ही बातों में बन भी गया और ये अब सर्व करने के लिए बिल्कुल रेडी है। आप ये भी एक बार ज़रूर ट्राई करें और अगर रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएँ। Thank you.